हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो जुड़ा हुआ है disability pension और उस पर लगने वाले इनकम टैक्स पर। क्या disability pension पर इनकम टैक्स लगता है या नहीं लगता है? देखिए, पूरी सच्चाई इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। ये चीज सुप्रीम कोर्ट तय करेगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और जनवरी 2024 में ही इस केस पर सुनवाई होने वाली है, वो भी मैं आपको देखिए दिखाने वाला हूं। pcda के सर्कुलर हो 210, 211, चाहे फाइनेंस मिनिस्ट्री का सर्कुलर हो 13 ऑफ 2019, जो देखिए मेन गाइडलाइंस तय करता है कि देखिए disability pension कौन कौन सी डिसेबिलिटी जो है इनकम टैक्स एग्जम्पशन के दायरे में आती हैं, कौन सी नहीं आती हैं। सारी बातें आपको विस्तार से इस वीडियो में जानने को मिलने वाली हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी जानकारी आपके पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच पाए और आप उस वीडियो से लाभान्वित हो सकें। चलिए शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। देखिए, इस वीडियो में जो भी हमने रेफरेंस लिया है वो आपके सामने बोर्ड पर है। disability element हो चाहे सर्विस एलिमेंट हो, फाइनेंस मिनिस्ट्री का 2001 का लेटर, आरबीआई का 2007 का सर्कुलर और फाइनेंस मिनिस्ट्री का सर्कुलर 13 ऑफ 2019, जिसने देखिए सब कुछ एकदम से बदल के रख दिया, और उसके साथ pcda का सर्कुलर 210। उसके बाद में देखिए केस चला जाता है सुप्रीम कोर्ट में, रिट पिटीशन नंबर 953 ऑफ 2019, और सरकार को लाना पड़ता है सर्कुलर नंबर 211, और साथ में फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी एक ऑर्डर जो है निकालना पड़ता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि जनवरी 2024 में इस केस की जो सुनवाई होने वाली है उसकी डेट क्या है, क्योंकि बहुत कम पेंशनर्स इस बारे में जानते हैं कि देखिए ये जो केस है सुप्रीम कोर्ट में है और जनवरी 2024 में ही इसकी सुनवाई होनी है। चलिए देखते हैं हम स्टेप बाय स्टेप सभी लेटर्स को। देखिए, सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं government of India, ministry of finance, department of revenue की तरफ से 2 जुलाई 2001 का ये letter, exemption from income tax to disability pension, I E disability element and service element of a disabled officer of the Indian armed forces. देखिए यहां पर जो वर्ड लिखा गया है ऑफिसर, यहां पर देखिए एक डाउट क्रिएट होता है कि ये ऑफिसर्स के लिए है या जेसीओ ओआरस के लिए भी है। इसको देखिए बाद में 2002 में रेक्टिफाई किया गया और साफ-साफ बताया गया कि देखिए जो भी है आर्म्ड फोर्सेस के, चाहे जेसीओज हो, ओआर हो, ऑफिसर्स हो, सभी के लिए ये रूल जो है लागू है। यहां पर बताया गया इस चीज को, the matter has been examined in the board and it has been decided to reiterate that entire disability pension, disability element and service element of a disabled soldier. यहां पर देखिए हम सोल्जर यूज कर रहे हैं क्योंकि सभी के लिए है, of the Indian armed forces continues to be exempted from income tax. This may be brought to the notice of all the officers working under you. और यहां पर देखिए साइन हो रखे हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट लेटर की तरफ, आरबीआई की तरफ से यहां पर देख सकते हैं 2007-2008 जो 30 अगस्त 2007 में है, to the chairman managing director जो भी सीपीपीसीज हैं सभी के लिए भेजा गया था। Exemption of income tax on disability pension of armed forces personnel. यहां पर देखिए इसीलिए इस चीज को पर्सनल यूज किया गया है। यहां पर बताया गया है इन टर्म्स ऑफ पैरा 88.3 जो डीपीआई है, defence पेंशन पेमेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, the disability pension component of pension of armed forces personnel is exempted from payments of income tax. However, it has been reported to us that agency banks are deducting income tax from the disability pension of the pensioners of armed forces. देखिए उनके पास जो पहुंचा आरबीआई के पास कि अभी भी बैंक्स जो है उनकी disability pension के ऊपर इनकम टैक्स लगा रहे हैं, तो यहां पर देखिए उन्होंने साफ-साफ बताया आप इसमें इनकम टैक्स नहीं काट सकते हैं। Not to deduct any income tax on the disability pension from the pensions of the armed forces. जो आर्म्ड फोर्सेस के डिसेबल्ड पेंशनर हैं आप उनसे जो है इनकम टैक्स नहीं काट सकते हैं। और ये गाइडलाइन जो है आरबीआई ने जारी कर दी थी 2007 में। लेकिन देखिए जैसे ही 2019 आता है, ये आप सर्कुलर देख सकते हैं तेरह ऑफ 2019, जिसने देखिए पूरा का पूरा सब कुछ खेल बदल के रख दिया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से 24 जून 2019 को। Exemption of service element and disabled element of disability pension granted to disabled person of armed forces who have been invalided on account of disability attributable to or aggravated by such service. देखिए यहां पर जो उन्होंने पूरी परिभाषा थी वो ही चेंज कर दी। उन्होंने कहा देखिए income tax exemption disability pension पर मिलता है, लेकिन केवल उन्हीं को मिलेगा जो एन ए एन ए केस है, वो नहीं, एट्रीब्यूटेबल भी होनी चाहिए या एग्रीवेटेड होने चाहिए on account of invalid out, यानी जिनको सर्विस से इनवैलिड आउट किया गया हो और वो जो डिसेबिलिटी है उनकी एट्रीब्यूटेबल या एग्रेवेटेड होनी चाहिए। ये यहां पर साफ-साफ उन्होंने बता दिया। अब देखिए लास्ट लाइन में मैं चलता हूं क्योंकि पूरा पढ़ने से बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। यहां पर बताया the matter has been examined in the board, the notification of the जो 1922 है provides income tax exemption to all member of armed forces who have been invalid for naval, military or air force service on account of bodily disability attributable to or aggravated by such service. तो उनका देखिए यहां पर बताया गया irrespective of the rank income tax उनका एग्जम्प्टेड है, लेकिन यहां पर जो वर्ड ला दिया इन्होंने कि इनवैलिड आउट होना चाहिए और वो भी जो है एग्रेवेटेड और एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस होना चाहिए। ऐसी कंडीशन में जो है उनको इनकम टैक्स एग्जम्पशन है। जो लास्ट लाइन है वो आप जरूर पढ़िएगा। यहाँ पर इन्होंने बताया है note to personnel who have been retired on superannuation और अदरवाइज, जो देखिए अपनी पूरी सर्विस करके disability pension लेके गए हैं उन पर ये रूल लागू नहीं होता है, या अगर कहें पीएमआर हैं या ऐसी कंडीशन में है जो देखिए इनवैलिड आउट केसेस की कैटेगरी में नहीं आते हैं, तो देखिए उनको इनकम टैक्स के एग्जम्पशन नहीं दिया जाता है। उसके बाद में देखिए pcda भी तुरंत सर्कुलर लेके आ जाता है 210 20/2/2020 को, जो देखिए यहां पर आप देख सकते हैं उन्होंने हवाला जो दिया है वही सेम 24 जून 2019 के लेटर का हवाला दिया है और उन्होंने कहा है clarification issued on the subject by the government of India ministry of finance. उन्होंने बताया कि देखिए is reproduce for dissemination guidance and necessary action at the end of all concern, यानी सभी के लिए यह है कि आप ये जो लेटर था, ये जो सर्कुलर था, उस सर्कुलर के आधार पर काम करें, यानी जो भी इनवैलिड आउट केसेस हों उनको disability pension पर एग्जम्पशन मिलना चाहिए, बाकी सब पे आप इनकम टैक्स लगा सकते हैं। देखिए फिर क्या होता है, फिर सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है ये case, writ petition number 953, Pradeep Mathur and ORS versus union of India and ORS. यहां पर आप देख सकते हैं, और 10/10/2023 यानी 10 अक्टूबर 2023 को यहां पर इसके ऊपर एक सुनवाई हुई थी, लेकिन इसके बारे में देखिए बहुत लोगों को नहीं पता है। इस सुनवाई में देखिए जो बातें निकल के सामने आई वो मैं आपको दिखाता हूं। 3 weeks time to granted to file counter affidavit in cases where the same has not been filled till date. देखिए 3 वीक का समय दिया जाता है कि आपको बोला गया था कि यहां पर काउंटर एफिडेविट जो है सबमिट कीजिए, और रिजॉइंडर के लिए भी यहां पर देखिए 3 वीक्स का समय दिया गया और बोला गया कि देखिए जनवरी 2024 ऑन ट्यूसडे में इस केस को आप जो है आप लेके आइए। तो आप उसके बाद में जो केस था जैसे मैंने आपको बताया सुप्रीम कोर्ट में चला गया, उसके बाद में देखिए 3 मार्च 2020 को pcda को सर्कुलर नंबर 211 लेके आने पड़ा, जिसमें उन्होंने कहा in suppression of this office circular 210 का जो था उसके सप्रेशन में directives on this subject as received from MOD finance, जो दो हज़ार, अ, ती-, दो तीन दो हज़ार बीस का लेटर है जो इसके जस्ट आगे है, मैं आपको दिखाने वाला हूं, through office of the CGDA are enclose for necessary action. यानी इन्होंने जो बताया कि देखिए दो हज़ार जो 210 नंबर सर्कुलर था जो हमने जारी किया था, अब उसको जो है बंद कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है, उसकी जो कंडीशंस थी उनको अब मान्यता प्राप्त नहीं रही। यहां पर उन्होंने बताया income tax on disability pension of defence forces. तो यहां पर बताया देखिए रिट पिटीशन नंबर 953 है, सुप्रीम कोर्ट में चली गई है और सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर क्या है कि इस चीज को अभी आप जो स्टेटस को में रखो, यानी अभी जो है वर्तमान की स्थिति यह है कि जो तेरह ऑफ 2019 था और pcda का सर्कुलर 210 था, उन दोनों पर रोक लगा दी थी सुप्रीम कोर्ट ने। और अभी भी एज की स्थिति में अगर हम बात करें तो आपको इस चीज़ का बेनिफिट मिल रहा है। आपकी disabilitypension यानी disability एलिमेंट हो चाहे सर्विस एलिमेंट हो, दोनों पर आपको इनकम टैक्स एग्जम्पशन मिल रहा है। अगर नहीं मिल रहा है तो आप देखिए अपनी प्रॉब्लम्स को, ग्रीवेंसेस को ज़रूर पुटअप करें। और यहाँ पर देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि साफ-साफ लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश की वजह से the parties concern to maintain status quo in the subject matter, और आपको उसका बेनिफिट अभी भी मिल रहा है। अब देखिए जो सुप्रीम कोर्ट में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उन्होंने क्या कहा था। Even the income tax department in this affidavit submitted to the Supreme Court December 2019 में had not oppose tax exemption और disability pension for veterans defence officials. यहां पर देखिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने भी जो एग्जम्पशन है उसका अपोज नहीं किया था। Rather the affidavit was supporting disability pensioners, बल्कि जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का अगर एफिडेविट देखें तो उन्होंने सपोर्ट किया था कि देखिए इनको जो है इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि देखिए सारी हमने की, अब ये जो सुनवाई है ये कब होने वाली है। देखिए इस सुनवाई की जो डेट है, जैसा आप सुप्रीम कोर्ट के यहाँ पर देख सकते हैं साइट पर, 16 जनवरी 2024, यानी नेक्स्ट वीक में आपकी जो है 16 जनवरी को इसके ऊपर सुनवाई होगी कि क्या disabilitypension जो हमारे डिसेबल्ड सोल्जर्स के लिए है, क्या उस पर इनकम टैक्स लगना चाहिए या एग्जम्पशन होना चाहिए। ये है आज की स्थिति। वर्तमान में भी देखिए आपके सामने मैंने सारी चीज़ें रखे हैं, सारे तथ्य आपके सामने रखे हैं जो ये बताते हैं कि अभी भी आपको इनकम टैक्स पर जो disability है, पेंशन है, उस पर इनकम टैक्स एग्जम्पशन लागू है। अब सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद क्या आता है वो एक सेकंड इशू है, लेकिन अभी तक भी आपको जो है इनकम टैक्स माफ है आपकी disability pension पर। disability pension जब मैं बोल रहा हूं तो यहां पर आपका disability एलिमेंट और सर्विस एलिमेंट दोनों ही लागू हैं। जैसा भी जजमेंट आएगा वो मैं आपके साथ जरूर लेके हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।